Hello friends, welcome to my channel. आज की मेरी रेसिपी एक स्पेशल सब्ज़ी की है, जो सिर्फ़ और सिर्फ बारिश के सीज़न में ही मिलता है। हमारे यहाँ इसे Putu बोलते हैं। झारखंड की यह स्पेशल सब्ज़ी है जो सिर्फ बारिश के सीज़न में ही लोग को मिलता है। इसे Rugda बोलते हैं वहाँ पे। तो चलिए आज हम बनाएं Rugda या Putu की सब्ज़ी। तो आइए हम दिखाते हैं Putu की सब्ज़ी के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। ये है Putu, ये देखिए यह है Putu. इसे झारखंड में Rugda बोलते हैं और ये सिर्फ बारिश के सीज़न में मिलता है। जंगलों में पेड़ के नीचे ये ज़मीन के अंदर से निकलता है। इसे मैं दिखा देती हूँ। ये इसका यही कलर होता है। मैंने इसे यहाँ पे धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसका कोई पेड़ या फिर कोई बीज नहीं होता, ये ज़मीन के अंदर से बारिश के सीज़न में खुद ही निकलता है। ये देखिए ये इसका कलर है, वाइट कलर का भी कुछ आता है। तो मैंने यहाँ पे 300 ग्राम Putu ले लिया है, धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है इसे। इसके साथ मैंने यहाँ पे लिया है दो प्याज, जिसे बारीक चॉप कर लिया है, एक इंच के लगभग अदरक, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च, इसे मैंने एक साथ कूट लिया है। आप इसे पेस्ट भी बना सकते हैं। वन फोर्थ स्पून हमें चाहिए यहाँ पे जीरा, एक से दो लाल मिर्च और एक से दो तेज़पत्ता, नमक और हल्दी ले लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हम लेंगे यहाँ पे गरम मसाला पाउडर। बहुत ही बेसिक मसालों के साथ हम इसे बनाएंगे। बहुत ही इजी है इसकी रेसिपी और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। ये एक तरह का मशरूम होता है, इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है। इन सब सभी सामग्रियों के साथ हमें चाहिए यहाँ पे कुकिंग ऑयल। आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ करें यहाँ पे। तो सबसे पहले हम इसे साफ़ करने के बाद इसे दो-दो टुकड़ों में कट कर लेंगे। मैं यहाँ पे आपको काट के दिखाती हूँ हमें कैसे काटना है। ये देखिए बीच से हमें इसे दो टुकड़े में करना है। अंदर आपको इस तरह से सफ़ेद निकलेगा या फिर काला, ये दो कलर के होते हैं, अंदर सफ़ेद या फिर काला मिलेंगे आपको। ये देखिए, ये देखिए ये काला है और सफ़ेद है। तो इस तरह से हम सारे Putu को दो-दो टुकड़ों में कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा छोटा नहीं करना है हमें यहाँ पे, बस दो टुकड़ों में से काट लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें सारे Putu को काट लेना है। यहाँ पे मैंने काट लिया है सारे Putu को। ये कटने के बाद इस तरह से दिखेंगे आपको। ये देखिए वाइट और ब्लैक दोनों तरह के हैं इसमें। तो चलिए हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है। हमने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच तेल लिया है, जो हमने लिया है यहाँ पे सरसों का तेल। सरसों का तेल हमें पहले अच्छे से गर्म कर लेना चाहिए।
ये अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालती हूँ जीरा। जीरा चटक गया है, लाल मिर्च और तेज़पत्ता भी हम यहाँ पे डाल देंगे इसमें। ये देखिए इस तरह से। अब मैं इसमें मिला दूँगी प्याज। प्याज अच्छे दो बड़े प्याज मैंने यहाँ पे लिया है। प्याज को भून लेंगे हम। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक हमें यहाँ पे भून लेना है तेज़ आंच पे। गैस का आंच हम एकदम तेज़ रखेंगे अभी, ताकि प्याज जल्दी से गुलाबी हो जाए। तो आप यहाँ पे देखिए प्याज हमारा हल्का भून गया है। ये देखिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब मैं यहाँ पे अदरक, लहसुन और मिर्ची वाला कुटा हुआ मिक्सचर मिला दूँगी इसमें। इसके साथ भी हम भून लेंगे इसे पहले। अच्छे से भून लेना है हमें इसे। ये देखिए इस तरह से भून लेंगे हम। अदरक मिर्ची वाला पेस्ट भी भून चुका है। यहाँ पे हम मिला लेंगे हल्दी इसमें। हल्दी को भी अच्छे से मिला लेंगे प्याज में। अब मैं इसमें मिला दूँगी मशरूम, मतलब कि मेरा जो पुटू है ये मिला दिया मैंने इसमें। और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। अब हमें लगभग पाँच से पाँच से छः मिनट तक इसे प्याज के साथ अच्छे से भून लेना है। ये देखिए मैंने अच्छे से चला दिया। अच्छे से चला के हमें गैस का फ्लेम कम करके इसे ढक के एक मिनट तक छोड़ देना है। ढक्कन हटा के हमें लगभग दो से तीन मिनट तक इसे भून लेना है। ये देखिए ये अच्छे से यहाँ पे भून रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं भुनने के बाद ये किस तरह से हो जाता है। अब मैं यहाँ पे मिला दूँगी नमक। नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला लेना है। नमक के साथ भी हम इसे एक मिनट तक भूनेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें भून लेना है। जब हमारा पुटू अच्छे से भून जाए फिर हम इसमें मिलाएंगे अपने बाकी के मसाले।
तो यहाँ पे अब मिला लूँगी मैं इसमें बाकी के मसाले। ये देखिए अच्छे से भुन गया है क्योंकि ये धनिया पाउडर मिला लूँगी पहले मैं इसमें। धनिया पाउडर मिला लिया मैंने। अब हम इसमें मिला लेंगे अपना गरम मसाला। ये गरम मसाला पाउडर मिला लिया मैंने, ये इस तरह से। यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा लगभग चार से पाँच चम्मच पानी डालूँगी ताकि मसाले सारे आपस में अच्छे से मिल जाएं पोटो के साथ। ये देखिए इस तरह से, क्योंकि हमने यहाँ पे ड्राई पाउडर डाला है इसलिए हमें यहाँ पे पानी डालना होगा। मसाले अच्छे से मिल गए हैं सब्जी में। तो अब हम थोड़ा सा सब्जी को पकने के लिए इसमें पानी मिलाएंगे। ये देखिए आधी कटोरी पानी हमें यहाँ पे और मिला लेना है और इसे यहाँ पे अच्छे से ढक के हम छोड़ देंगे ताकि पुटू अच्छे से गल जाए और मसालों के साथ अच्छे से पक जाए। गैस का फ्लेम कम कर देंगे अभी। एक से डेढ़ मिनट के बाद हम देख लेंगे सब्जी कैसा बना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सब्जी बिल्कुल बन के रेडी है। ये इस तरह से। अगर आपको ग्रेवी वाला चाहिए तो आप पानी ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे प्लेट में निकाल लिया है। आप आप इसे देख सकते हैं अच्छे से ये किस तरह का बना है। बहुत ही tasty होता है। इसका टेस्ट बिल्कुल नॉनवेज की तरह लगता है। जो वेज है और उन्हें नॉनवेज का टेस्ट चाहिए तो ये काफ़ी अच्छा है उनके लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सब्ज़ी सर्व होने के बाद किस तरह के टेक्सचर में दिखता है। इसका टेक्सचर देख के ही आपको इसका टेस्ट समझ में आएगा। ये सच में बहुत ही tasty होता है। आप आप इसे मनपसंद पूरी पराठे या चपाती के साथ सर्व करें। अगर आपको भी ये सब्ज़ी मिले तो इसे ज़रूर बनाएं और इन्जॉय करें। Video पसंद आए तो प्लीज़ Like, Share और subscribe ज़रूर करें।